पट्टाया थाईलैंड के सियाम गल्फ के किनारे बसा एक रंगीन शहर है, जिसने देसी भारतीय ट्रैवल लवर्स को काफी हद तक अट्रैक्ट कर रखा है। आखिर ऐसा क्या है पट्टाया में जो हर एक भारतीय यात्री यहां जाना चाहता है? हेलो एंड वेलकम बैक टू आर यूट्यूब चैनल Tourastic, और आज की वीडियो में हम पट्टाया को गहराई से एक्सप्लोर करते हुए जानेंगे यहां के टिकट्स से लेकर टूरिस्ट प्लेस की हर एक जानकारी। थ्रिल सिकर्स को पट्टाया मैग्नेट की तरह अट्रैक्ट करता है। जेट स्कीइंग और पैरासेलिंग जैसे वाटर स्पोर्ट से लेकर ऑन रोड एडवेंचर्स और हरियाली भरी दृश्यों के बीच ज़िप लाइनिंग तक पटाया हर एड्रेनालिन जंकी के लिए कुछ न कुछ लाया है। यहां के फेमस एडवेंचर प्लेस में सबसे पहले आती हैं फ्लाईबोर्ड। जब आप पानी पर फ्लाईबोर्ड करते हैं तो आप आयरन मैन से भी शक्तिशाली महसूस करेंगे। पट्टाया में फ्लाईबोर्डिंग के लिए कई जगह हैं, लेकिन सबसे अच्छा ऑप्शन आपको चौनबुरी जिले के बांगलामुंग में मिलेगा। इंस्ट्रक्टर्स के द्वारा फ्लाईबोर्डिंग की ट्रेनिंग दी जाती है और नए शुरुआती खिलाड़ियों के लिए विशेष रूप से सुरक्षा उपायों की जांच की जाती है, ताकि वे पानी के चार मीटर ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स को तोड़ने के इस एक्सपीरियंस का मजा ले सके। यह आपको 3000 बाट पर पर्सन पर मिलेगा। दूसरी एडवेंचर एक्टिविटी है Pattaya bungee jump and human sling shot. Pattaya के थेपरसिट रोड सोई नाइन बांगलामुंग में इस थ्रिलिंग एक्सपीरियंस के लिए जंप लगाएं। यहां आप 60 मीटर की ऊंचाई पर खड़े एक प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म से बंजी जंप करते समय एक सुंदर झील के ऊपर हवा में उड़ान भरने का आनंद ले सकते हैं। साथ ही यहां एक ह्यूमन स्लिंग शॉट है जो आपको 90 मीटर से चलाता है, जिससे आप एक ही सेकंड में 150 किलोमीटर पर आवर की रोमांचक स्पीड पकड़ लेंगे। इसकी कीमत 2500 बाट है। तीसरे नंबर पर आती है स्कूबा डाइविंग और स्नॉर्कलिंग। यहां आप पट्टाया के पास सुंदर कोरल रीफ में समुद्र के सौंदर्य का आनंद ले सकते हैं। इसकी कॉस्ट 3000 बाट तक लगेगी। इसके अलावा आप जेट स्की, जिसकी कॉस्ट 700 बाट है, फ्लाइट ऑफ द गिब्नो, जिसकी कॉस्ट 3548 बाट है, भी एंजॉय कर सकते हो। पट्टाया अपने रंगीन नाइट लाइफ, शानदार समुद्र तट और एडवेंचर गतिविधियों के लिए प्रसिद्ध है। यहां बीच लाइफ एक्साइटेड और लाइवली एक्सपीरियंस देती है और रात को नाइट क्लब्स, बार्स और रेस्तरां की भरमार है। इस शहर में भारतीय यात्री काफी आते हैं और उनको यहां अलग-अलग ऑप्शंस में ठहरने की फ्रीडम होती है। होटल्स से लेकर छोटे बजट होटल्स और अपार्टमेंट्स तक कई तरीके की आवास सुविधाएं मिलती हैं। सन, सैंड और सेरेनिटी पट्टाया की कुछ स्टनिंग बीचेस हैं जो उन लोगों को हेवनली एक्सपीरियंस प्रोवाइड करती है जो sun kissed shore and tranquil water की सर्च में रहते हैं।
यहां आपको मिलेगा पट्टाया बीच, जो शहर के सबसे लोकप्रिय समुद्र तटों में से एक है, जो अपने शांत वातावरण, साफ पानी और रेतीले तट के लिए जाना जाता है। इसके अलावा ओवरऑल पट्टाया शहर में Jomtien beach, Wong Amat beach, Bang San beach, Dong Tan beach, Tawaen beach, bamboo beach, Naklua beach, Bang Saray beach, Samae beach, Tien beach, Koh Sichang और ढेर सारे दूसरे बीचेस मिलेंगे, जहां पर आप जेट स्की, स्कूबा डाइविंग जैसी एडवेंचर एक्टिविटी के साथ नाइट लाइफ एंजॉय कर सकते हो। बात करें यहां की नाइट लाइफ की तो पट्टाया शहर को एक पार्टी सिटी या सीन सिटी के नाम से भी जाना जाता है। फेमस walking street के अलावा इस शहर में हाई रेंज के cabaret show, beach club, Muay Thai मुक्केबाजी स्टेडियम और बेहद अच्छी ड्रिंक देने वाले बियर बार भी हैं। आगे बात करें बॉडी को रिफ्रेश करने की तो आप पट्टाया गए और स्पा या मसाज नहीं लिया तो आपका पट्टाया जाना वर्थ ही नहीं रहा। यहां पर आपको health land spa, एसावन spa, dead relax spa, oasis spa और रसायना रिट्रीट जैसे स्पा और मसाज मिलेंगे, जो सुबह 10 बजे से लेकर रात के 10 बजे तक खुले रहते हैं। पट्टाया में घूमने की बात करें तो आप सबसे पहले जाइए फ्लोटिंग मार्केट। इस मार्केट में नाव पर बैठकर भोजन, कला, हस्तशिल्प और भी कई सामने बेंचे जाते हैं। साथ ही रात में आप जाइए टिफनी कैबरे शो। यह शो विशेष रूप से लाइव एंटरटेनमेंट की दृष्टि से मशहूर है और इसमें डांस और म्यूजिक शामिल होता है। बात करें walking street की तो बीच रोड से बाली हाई प्लाजा के आखिरी तक beer bar, gogo bar, night club, strip bar और मसाज पार्लर के लिए फेमस है। अगर आप थाईलैंड की यात्रा कर रहे हैं तो walking street की सैर करने बिना आपकी यात्रा अधूरी है। खान पान की बात करें तो यहाँ भारतीय और थाई खाने की वैरायटी है। बीच रोड पर खाने के बहुत सारे आउटलेट मिलेंगे। वही साउथ पट्टाया में लिप्स मेकिंग और सी फूड स्टॉल है, जो शहर की एक विशेषता है। पट्टाया सिटी की यात्रा करने का सबसे अच्छा समय सर्दियों का मौसम होता है, जो नवंबर से मार्च तक रहता है। तो दोस्तों, क्या आप भी पट्टाया जा चुके हैं? अगर हां तो हमें कमेंट करके अपना एक्सपीरियंस बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें और आने वाली अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।